आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहा है नेशनल डिफेंस अकाडमी के एकजाम के वारे में NDA के एकजाम हर साल आयजित की जाने वाली रास्टी एस्तर के परव्यस परिच्छा है इस परव्यस परिच्छा के माध्यम से योग उमिद्वारों को भारती नौ सेना आर्मी और बायु सेना के परशिच्छन के लिए चुने जाता है NDA की परिच्छा हर साल UPSC द्वारा आयजित की जाती है यह परव्यस परिच्छा क्वालिफाई करने के बाद उमिद्वारों को SSB इंट्रुईव यानि सर्विस सेलेक्षन बोर्ड भी क्वालिफाई करने होती है खड़वासला में इस्थित राष्टी रच्छा कादमी NDA भारत के सबसे परतिस्थित अंतर सेवा परसिचन के अंदरों में से एक है किसी भी परिच्छा में सफलता उन्हें इस्टेंट को मिलती है परस्थ होती है यही कारण है कि इस परिच्छा में उतिर्न होने वाले स्टेंट कमर उम्र में ही सेन अधिकारी यानि ऑफिसर बन जाते हैं तो आपके लिए बेहतर उसर हो सकता है एंडिय की परिच्छा के लिए क्योल वही आविवायत पुरूस अभियर्थी आवेदन कर सकते हैं जिनकी उम्र सोला से उनिस के बीच हो सेना के तीनों अंगों के लिए पुन्ता स्वस्त कनिडेट की लंबाई कम से कम 157.5 सेंटिमीटर और एयर फोर्स के लिए 162.3 सेंटिमीटर और इसी के अनुपात में वजन भी होना चाहिए इसके अलावा एयर फोर्स एवनेविक के लिए फिजिक्स और मैथमेटिक विशयों के साथ बारहमी की परिच्छा उतिर्न होनी चाहिए हलाकि आर्मी बिंग के लिए किसी भी स्ट्रीम से बारहमी पास इवा आवेदन कर सकते हैं कोई भी विशय से जो पास होगा वो आवे इसका प्रमान पत्र देना होगा एंडिये की परिच्छा में दो बिस है जिसका कुल अंग नौ सौंगों का परिच्छा होता है इसमें पहला है मैथमेटिक्स और दूसरा है जेनरल एवरेटी टेस्ट दोनों में धाई-धाइविंटे के पेपर होते हैं मैथमेटिक का जाएगी रिटेंट टेस्ट क्लियर करने वाले केंडियेट को सेना के सर्वीच सेलेक्शन बोड यानी सेस्वी द्वारा इंट्रिव्यू और विक्तिकत परिच्छन के लिए कॉल कर जाता है परिच्छा के इस चरण का मुख उधेश है केंडियेट की पसनाल्टिय और उसक सेंटर पर ही बुलाया आँ आप मत तवर पर एसेश भी इंट्रिवी पांच दिनों का होता है लेकिन इसमें पहले दीन इस्कृइनिंग टेस्ट की जाती है जिस में स्क्रिशिकलिंगं टेस्ट लिया जाता है इस को अगले 4 दिन तक कई dág होते हैं इस दोरान उनका गुरूप डिसकासन यानि जीडी साइकलोजिकल टेस्ट इंट्रिवी वोट पता गुरूप टास्क ऑफिसर द्वारा अलग-अलग तरीकों से आकलन किया जाता है और उनकी आईकू को चेक किया जाता है जांचा परका जाता है अगर आप इस तरह की दो भागव में होता है पहला रेसेशन में छात्रों को अपना मूल या अनिठेल भरने होते हैं और पार अचासन के जीड़ान चात्रों को अपनी तसवीर सिग्नेचर अपलोड करना होगा परिच्छा के अंदर का चुनाव करना होगा और आवेदन सुल्क का भुगतान करना होगा छात्रों को आवेदन जमा करने से पहले पुरी तरह से आवेदन पत्र की जांच करनी चाहिए क्योंकि बाद में इसमें कोई सुधार नहीं किया सकता आवेदन सुल्क यानि फीस आवेदन सुल्क सभी स्रेनी के उमजारों के लिए 100 रुपिया है छात्र अपनी आवेदन फिस, ओनलाइन डेविट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ओनलाइन बैंकिंग SBI चलायन के अमाद्यम से सम्मिट कर सकते हैं जैशनी क क्यक्ता राश्री रच्छा अकादमी के सेणा विंग के लिए जो ठात्र बारामी में भी पढ़ रहे हैं वे अवेदन कर सकते हैं भायू, सेणा, नौशना के लिए नियुत्म सैशनी क क्यक्ता बारामी है लेकिन इसके साथ बहुतिक बिज्ञान, रसायन, बिज्ञान और गनीत अनिवार्ज बिशाय के साथ होना चाहिए। सारेडिक स्टेंडर होता है चात्रों का चात्र सारेडिक रूप से और मांसिक रूप से फिट होना रास्टी रच्छा कादमियम नौसे में दाकले के लिए बहुत ही जरूरी है। परिच्छा का जो मोड है, एंडिय की परिच्छा साल में दो बार कलम और कागज यानि आफ लाइन अधारित होती है। परिच्छा दो पेपर का होता है, पहला पेपर गनीत और दूसरा पेपर समान च्छमता यानि जेनरल अबिलिटी टेस्ट का होगा। प्रस्ण का प्रकार केवल बस्मीट प्रस्ण पूछे जाते हैं, जो परिच्छा की अवदी होती है, वो दो घंटे 30 मिंट की होती है। यानि टोटल पांच घंटे का पेपर होता है। प्रस्ण प्रत्र हिंदी और अंग्रेजी दोनों भासाओं में होती है। प्रस्ण को सौपे गए अंग्रों का 33% प्रत्यक गलत उत्तर के लिए काट दिया जाता है।